नमस्कार दोस्तों, Anokha ROCKSTAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आपने कुछ दिन पहले छोटू और आरती की प्रेम कहानी सुनी थी, जिसमें छोटू की मौत हो गई थी। बहुत दिलचस्प प्रेम कहानी जो कि काफ़ी वायरल हुआ था। उसी क्रम में हम छोटू और आरती के घर गए थे। अररिया से हम जो है बाई रोड गए, अररिया कोर्ट रेलवे स्टेशन उतरे थे हम लोग और वहाँ से हम लोग जो है बाई रोड गए थे Bhargama panchayat में। Bhargama panchayat में जो है छोटू का घर था, जहाँ पर आरती रहती थी। तो वहाँ गए थे हम उस समय, यानी हमने सोचा था कि काश यहाँ पर रेलवे लाइन की भी जो सुविधा होती तो यहाँ आने में जो है दिक्कत नहीं होता, क्योंकि उस समय जो है मीडिया वाले वहाँ पर पहुँच रहे थे और काफ़ी तादाद में लोग वहाँ पहुँच रहे थे। तो हम भी उसी क्रम में गए थे, तो हमने इस बारे में सोचा था, लेकिन मुझे क्या पता था कि रेलवे जो है हमारी इस सोच को जो है हकीकत में बदल देगा। आपको बता दें कि छोटू और आरती की जो गांव है Bhargama panchayat, उसके जो है पास से जो है गुजरेगा एक और नई रेल लाइन, जिसकी मंजूरी रेलवे दे चुका है और इस रेल लाइन का जो है अभी भूमि अधिग्रहण का काम जो है काफ़ी तेज़ गति से चल रहा है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, लिखा है आज़ादी के बाद भरगामा के लोगों का रेल से यातायात का सपना साकार होता दिखने लगा है, क्योंकि अररिया सुपौल भाया भरगामा रानीगंज नई रेल लाइन के लिए भरगामा प्रखंड क्षेत्र में चिन्हित जमीन का अधिकारियों द्वारा खेसरा सत्यापन का काम शुरू हो चुका है। जानकारों के अनुसार अररिया सुपौल नई रेल लाइन भरगामा प्रखंड क्षेत्र के छः मौजा होकर गुजरेगी, जिसमें खुटहा मौजा, खजूरी मौजा, सोकेला मौजा, भरगामा एवं मनुहलपट्टी मौजा आदि शामिल है। तो यह जो रेल लाइन है अब जो है Bhargama panchayat से होकर। यह छोटी सी जानकारी आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।